Hey everyone, welcome back to my youtube channel, मैं हूँ पूजा लूत्रा, दोस्तों आज हम बात करेंगे कि किस तरह से acupressure और color therapy की help के द्वारा आप अपनी height को 25-26 साल तक भी easily बढ़ा सकते हैं Well, यह अश्चर होता है लोगों को सुनकर लेकिन यह सच है Well, height बढ़ाने के लिए तीन चीजों की जरूरत होती है एक तो होता है growth hormone का secretion, जो की pituitary gland करती है दूसरा आपका digestion बहुत अच्छा होना चाहिए तीसरा strong bonds, यह तीनों चीज़ें बहुत बहुत जरूरी है height बढ़ाने के लिए तो acupressor में कुछ ऐसे points है जिनकी help से आप इन तीनों चीज़ों को stimulate कर सकते हो सबसे पहले बात करते हैं hormone secretion की growth hormone जब हमारे शरीर में ज़्यादा secret होता है तो हमारी height बढ़ती है और growth hormone के secretion को बढ़ाने के लिए आपको मैं acupressor point बता रही हूँ वो यह है आपको अपने thumb की tip को अपने middle finger की tip से इस तरहां से touch करना है यह मुद्रा आपको बनानी है तो जब आप middle finger की tip को अगटे की tip से touch करेंगे तो आपकी pituitary gland stimulate होती है जिससे कि आपकी growth hormone secret होते हैं और आपकी height बढ़ती है अब कई बार ऐसा होता है कि लोगों का digestion ठीक से नहीं रहोत पाता है जिसकी वज़े से खाया पिना लगता नहीं है और उनकी height बढ़ नहीं पाती है तो digestion को improve करने के लिए आपको क्या करना है अपनी thumb की tip को अपनी index finger से यानी first finger से इस तरहां से touch करना है यह भी 5 मिनट के लिए आपको करना है तो अगर digestion भी weak है और height भी नहीं बढ़ रही है तो दोनों मुद्राएं साथ में आप बना सकते हो इस तरीके से और अगर digestion ठीक है लेकिन height नहीं बढ़ रही है तो आप एक मुद्रा बनाएंगे सिर्फ ये वाली तीसरी जो चीज इंपॉर्टन्ट है वो है आपके muscles आपकी bones का strong होना मजबूत होना ताकि आपकी height बढ़ सके तो उसके लिए आपको अपनी ring finger की tip को अपनी अंगुठे की tip से इस तरह से 5 मिनट के लिए टच करना है हलका हलका pressure देना है तो इस तरह से ये point है आपकी strong bones और muscles के लिए this is for growth hormone and this is for your digestion तो ये तीनों point अगर आप stimulate करते हैं दिन में 5-5 मिनट और 2 बार तो आपकी height 3-4 महीने में 3-4 इंच तक बढ़ सकती है दूसरी चीज जो है वो है color therapy color therapy भी बहुत अच्छे से काम कर करती है height बढ़ाने में तो उसका भी मैं आपको बता देती हूं process क्या है आपको green color का एक marker लेना है sketch pen ले सकते हैं या marker ले सकते हैं अब आपको अपनी left thumb पर color therapy यूज करने है height बढ़ाने के लिए हमेशा left thumb पर color therapy यूज करेंगे green color का marker लेना है जैसे मैंने पहले भी बताया और अपने thumb के ऊपरी भाग पर इस तरह से यह आपको curve बना देना है पिल्कुल ऊपरी भाग पर यह देखिए इस तरह से अपने nail के parallel चलेंगे इस तरह से यह line बना देना है मोटी या curve कह लेजिए इसको और इसी तरह से जो यह nail का नीचे वाला भाग है वहाँ भी आपको इस तरह से मोटी line बना देनी है green color जो होता है color therapy के according आपकी height को increase करता है तो जैसे आपने उपर line बनाई है ठीक उसी तरह से नीचे बना देनी है तो यह color आपको 5-6 घंटे के लिए लगा करके रखना है दिन में लगाईएगा इसको रात को सोते हुए नहीं लगाना है मुद्राएं जो मैंने पहले बताई हैं तीन acupressure points जो बताई हैं वो आप सुबा या रात कभी भी कर सकते हैं स्टैंडिंग पुजिशन में कर सकते हैं लेकिन यह जो color therapy मैंने बताई आपको यह आपको दिन में ही करनी है रात को नहीं करनी है तो इस तरह से color therapy के द्वारा और acupressure points के द्वारा मुद्राओं के द्वारा आप अपनी height को बढ़ा सकते हो तो यह था मेरा आज का वीडियो उमीद करते हो आपको पसंद आया होगा प्लीज लाइक का थमसब का बटन नीचे आपसे जरूर जरूर दबा दीचेगा और इस वीडियो को share कीजेगा आपने friends family and relatives के साथ और साथ ही अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजे मैं आपसे मिलूंगे एक और अच्छे सी वीडियो के साथ तब तक के लिए take good care of yourself बाबाई